आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोगार तो पहरबाद राहूल गांधी उत्राखंड कॉंगरस के नेताओं के साथ करेंगे मुलाकात कश्मीर के नंतनाग में जवानों को मिली बड़ी सफलता एक आतंकी को मार गिराया मुट भेट जारी कोविट की मद्ने नज़र क्रिस्मस और 9 साल की मौके पर यूपी में सकती सीम योगी ने जारी किये निर्देश सीम के निर्देश सीम ने कोरोना के चलते जारी किया निर्देश मद्री प्रदेश में कोरोना और ओमिक्रोन का खतरा जारी उन्नाव में भीश और सड़क हाथसा पेट्रॉल पंप किनारे खड़े ट्रक में घुसी रोड़ विस बस कानपूर से लखना उचाते समय हुआ हाथसा नमस्कार प्राइम टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साश्रिका मैरो तरश्रवात करते हैं उत्रप्रदेश बुलिटिन की अलिगर्ण के विधान सभा इगलास के कस्वे में इस्थित मंडी रोड के समीप आरलडी और समाजवादी पार्टी के द्वारा एक सभा का आयोजन किया गिया चौधरी चर्ण सिंग की जयनती पर एक सभा का आयोजन हुआ कारक्रम में जनता की अपार भीड देखने को मिली तो वहीं दूसरी और अखिलेश यादव के द्वारा कारक्रम में शिर्कत ना करने से जनता नाराज भी नजर आई कारक्रम में आरलडी के जयनता चौधरी ने जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि भीड को देखकर बहुत खुशूँ चौधरी चरण सिंग जी की जयनती एक पर्व है और अखिलेश जी ने मांग किये कि चौधरी चरण सिंग जी को भारत रतन दिया जाना चाहिए देश का प्रतेक किसान उनको अनमोल रतन मानता है अयोधिया में जमीन खरीदने में आए अधिकारियों के नाम के बाद समाजवादी पार्टी के नेता और पूरवराज मंतरी पवन पांडे ने प्रेसवारता की इस दोरान पवन पांडे ने भाजपा सरकार पर जब कर हमला बोल और अब कमिशनर बनकर लूट कर रहे हैं वही नगर आयोक तो विशाल सिंग का बगया नाम लिये तंजिकस्ते हुए पवन पांडे ने कहा कि हर श्यंदर का चोला पहन कर भोले नात की नगरी काशी को लूट और अब राम की नगरी में लूट मचाने आए उन्होंने कहा कि दरजनों बार आयोध्या मुख्यमंत्री आए हैं और उनके अधिकारी लगतार ब्रिष्टाचार में लिप्त पाए गए हैं नैतिकता के अधार पर बाबा को इस्तीफा दे देना चाहिए खबर और आया से है जोह जिला पंचाय सदस्य एर्वा कट्रा श्री प्रकाश चेंद्र यादफ के यहां चौधरी चरण सिंग की जेंति का आयोजन किया गया जिसमें बड़ी संख्या में समाजवादी पार्टी के कारेकरता उपस्थित हुए तो वही प्रकाश चेंद्र यादफ ने बताया कि चौधरी चरण सिंग की जेंति को हम लोग राश्रे किसान दिवस के रूप में मनाया करते हैं चौधरी चरण सिंग ही हमेशा किसानों के हितैशी और नेता रही है उनका पूरा जीवन किसानों के हित में ही गया है और सभी लोगों को विधित है वो बहुत ही इमानदार और कर्मनेश्ट साथ ही लगन शील जमीनी इस्तर के नेता थे श्री प्रकाश श्यंद्रई आदम ने बताया कि पूर्व प्रधान मंत्री चौजरी चरण सिंग ने हमेशा किसानों के हिद की बात की है उतरप्रदेश के उपमुखी मंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा के द्वारा शिकोहाबाद में विशाल जंसभा को संबोधित किया गया उपमुखी मंत्री ने कहा कि जब आदमी सहाई बेसहारा और निराश हो गया था तो कोरोना लॉक्टाउन के समय लंबी बिमारी के चलते हुए कोई सहारा नहीं बना था उस समय बीजेपी सरकार के कारेकरताओं ने आगे बढ़कर सहारा दिया था सभी को निशिल्क राशन वित्रड किया था जन्धन खातों में पैसे पहुचाए जहां तक कि निशिल्क वैक्सीन को लगवाया किसान सम्मान निधी का धन भी बढ़ाया और आज उतर प्रदेश से इस कोरोना महमारी का विस्तार करते हुए सरकार सभी काड़ धारकों को न अपने हिरिदय से निकाल कर सहाई बेसाहरा लोकों को अपने हिरिदय से लगाया कारेक्रम में मौझूद डॉक्टर गिरीश चंदर शर्मा जन्ता जनार्दन से निवेदन करते हुए उन्होंने कहा कि हमें हाल ही में बिजेपी सरकार को वापस लाना है अपनी उपस्ति दर्ज कराना चाहते हैं वास्त्विक्ता ये है कि इन सब के पास में आज प्रत्यासी इनको नहीं मिला है पांच साल में जिस प्रकार से मोधी जी और योगी जी का समन में पूरे भारत वर्स में एक उधारन बना है उयूपी और जिस प्रकार से हमारा पूझी निवेस बढ़ा है जिस प्रकार से उध्योग दंदे लगे हैं जिस प्रकार से नौकरियां दी गई हैं जिस प्रकार से किसानों की आंधनी को दुगना करने का जो चौदी चरण सिंजेंजर जो सपना देखा था वो पूरा 40 सालों में पंच नदियों को जोड़ने का किसी नहीं किया था सर्यू परियोजना को पूरा करने का किसी नहीं किया था बीजेपी ने किया है आज खाद की उपलब्दुता का सपना जो अनों देखा था हम ने पूरा किया है किसानों को सम्मान निदी हम दे रहे हैं आज घरगर सौंचाले का निर्माण घरगर गैस का कनेक्शन आज घरगर गाउं गाउं बिजरी का कनेक्शन ये भीजेपी सरकार ने दिया है अब हर घर नल की विवस्ता हम कर रहे हैं ये जो दूसरे दल है आज उनके पास मुद्दा नहीं है और मुद्दा विहिन विटपाक्ष केवल अनरगल प्रलाप करके भारती जन्ता पार्टी के आरोप लगाने का जो सपना दे कर आए वह अब खबर रामपुर से है जोहाँ पर आगामी 2022 के चिनाव को लेका सभी राजनीतिक दलों में हलचल मची है सभी दल अपनी पार्टी के प्रचार प्रसार को लेका सक्री है ऐसे में समाजवादी पार्टी का गड़ कहलाने वाले जरामपुर के नेता आजम खान की गैर मौजूदगी में पार्टी को मजबूती देने के लिए समाजवादी पार्टी के रास्ट्रे उपाद्यक्ष किरण मैं नंदा संगठन सभीक्षा करने पहुचे जाते दिखे कितना आजमी खड़ा होता है आजहां अखिलेज दी जाते दिखे कितना लहर है कितना जंता हुआ खड़ा होता है अब आभी भी चुना आचार संगीता लागी नहीं हुआ अभी भी जो लहार तैयर हुआ यह लहार पूज नहीं है जो बाचा सुन गीता लागे होगा तो अब देखेए समाज़वादी पाठी का एक सुना भी पुरा उत्तर पदिश में चलेंगे अयोध्य धाम में राम लला को पांसो वर्षों के बाद शेयन के लिए पालना मिल गया है भगवान अब पालना रूपी पलंग पर रात्री में शेयन कर रही है बकाईदा अब भगवान को शेयन आरती के बाद पालना रूपी पलंग पर शेयन के लिए रखा जाता है फिर भगवान को ठंड से बचाने के लिए ब्लोवर का भी इंतिजाम किया गया है वहीं रामलला मुख्य पुजारी अचारिय सत्येंद्रदास का कहना है कि शिरुवाती दौर में भगवान लकडी के सिंगहासन पर विराजमान थे अब रामलला के पक्ष में सुप्रीम कोड का फै रूपी पलंग आगया है जसमें रामलला रातरी में शेन आर्थी के बाद शेन करते हैं भगवान को गर्म वस्र भी पहनाए जाते हैं साथी भगवान के लिए विशेश तरीके की रजाई भी ट्रस्ट ने उपलब्ध कराई है चंदौली में तैनात सफाई कर्मियों ने मांगो को लागू कराने के लिए अपने खून से प्रधान मंतरी नरीनर मोदी और सियम योगी आदितेनात सहीद कई उच्चा अधिकारियों को चिठी लिखी है यूपी पंचायती राज ग्रामीर सफाई कर्मचारी संग के जिलाद्यक्ष संजै सिंग के नेतरत्व में पदाधिकारियों ने पत्र पर लिखा कि खून ले लो पुरानी पेंशन दे दो जिलाद्यक्ष ने कहा कि सफाई कर्मियों की तैनात उए 12 साल से ज़दा का समय इसे हमारा यही है कि प्रधान मंत्री जी प्रयागराज में आकर सफाई कमचारियों का पायर धोन दो जाए 12 सी खबर सामय आ रही है जहां पर अपनी बातों को मनवाने के लिए खून से चिठी लिखी गई है प्रधान मंत्री मुख्य मंत्री और अन्य उच्चादिकारियो को अफगत कर आगया है अपनी मांगों से और कहा है खून ले लो लेकिन हमारी पुरानी पेंशन दे दो तो चंदौली से ये खबर सामने आई जहा तैनात सफाई कर्मियों ने अपनी मांगों को लागू करने के लिए खून से प्रधान मंत्री नरीन रमोदी सीम सहीत कई अधिकारियों को चिठी लिखी है यूपी पंचैती राज ग्रामीर सफाई कर्मचारी संग के जिलाद द्यक्षे संजह संग के नेतरित्म में पताधिकारियों ने पत्र लिखा कि खून ले लो पुरानी पेंशन दे दो बलंजी शहर के काला आमस्थित किलकारी हॉस्पिटल में बच्चा बदलने का आरोप लगा कर परीजनों ने हॉस्पिटल में जम कर हंगामा किया बता दे कि परीजनों का आरोप था कि लड़के को हॉस्पिटल में उन्होंने एडमिट किया था पर बदले में उनको लड़ अबलन शेह से एक खबर सामने आ रही है जग किलकारी हॉस्पिटल में बच्चा बदलने का मामला सामने आया है परीजनों ने आरोप लगाया है कि उन्होंने लड़के को एडमिट कर रहा है था लेकिन उन्हें लड़की दी गई बच्ची को बदल दिया गया है सिस्टीवी क किया पीडितों ने हॉस्पिटल पर बच्चा बदलने का आरोप लगाया है तो अलग अलग अला परवाही का मामला देखने को मिलता है अस्पतालों में जोला चाप डॉक्टरों का मामला सामने आता है वहीं अब बच्चा बदले जाने का भी मामला सामने आया है बुलंद कि बिल्कुल मैं आपको बता दू कि पूरा मामला नगर कोटवाली के अंतरद छेक छेतर का है जहां पर चिलकाली होस्पिटल का बच्चों का होस्पिटल है पच्चे को बीज तारिक को एडमित कराया था फिर उसके बाद परीजनों का आरोप है कि जब 24 तारिक को बच्चे क अब जा रहे थे तो वहां पर बच्चा घट जा पर देख तो बच्चा बदला हुआ था और रखे की जगह पर लड़की जो बच्ची आतों में दी थी जी तो कितनी उम्र का बताया ज़ा रहा है ये बच्चा कितने महीने का है इस जोटा बच्चा ही था नग्जाब पिश और मामले का संग्यान लिया और फिलाज जाच में पुलिस जूटी हुई है जी जिससरा से परिवार के दुवारा सीस्टीवी कैमरे की फुटेज हटाने का अरोप लगाया जा रहे तो क्या पुलिस ने इसकी जाच करी इन सब मामलों पर पुलिस लगाता जाच किये हुए है पुलिस करे के कहना है कि जो भी सामने निकल कर आएगा उसके आधार पर वैदानिक कारवाई की जाएगी जी बिल्कुल बहुत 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 शुक्रिया मैसे जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए इस खबर पर मैसे समधाता तश्यवांग जुड़े थे मैं देवरिया पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है जोहां सदर कोतवाली अरुड कुमार सिंग अपनी टीम के साथ सोनु घाट चोराहे पर वाहन चेकिंग के दौरान पहुचे और मुखबिर की सूचना पर ग्राम चकसराए बदल दास के पास एक मोटर साइकल एक पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है शातर चोरो को पुलिस ते पकड़ा है मुखबिर की सूचना पर चेकिंग के दौरान इन चोरो को पकड़ा गया है इनके पास से एक पंपिंग सेट ट्रॉली के साथ चार चोरो को पकड़ा गया है सिधार्त नगर में आधार कार्ड बनवाने के नाम पर भारी रकम वसूली का मामला सामने आया है जहापर आवेद को ने पोस्ट आफिस पर आधार कार्ड को लेकर वसूली का आरोप लगाया है सेंटर संच्छालक आधार कार्ड के लिए मनमाना शिल्क वसूल कर रहे है जिसकी वज़े से अब लोगों को आधार पंजी करण करवाना पड़ रहा है जिससे लोगों को परिशानियों का सामना करणा पड़ रहा है इस खबर पर हमाइसा सदबाद चीट के लिए समधता रवी प्रकाश जुड़ चुके है रवी क्या है पूरा मामला और कितना मनमाना शिल्क वसूल कर जा रहा है पोस्ट आफिस द्वारा जी आपको बताना चाहेंगे कि सिदार्पनगर जिलिक के बड़ पूर स्थित पोस्ट आफिस का यह मामला सामने आया है जहां पर आवेतकों ने यह नाराजगी जताई है कि निदारी सुल्क से अधिक रुपया वसुल किया जा रहा है साथ ही इसका विरोग करने पर संचालक द्वारा अभदरता से भी व्योहार किया जा रहा है जो अपने आप में कहीं न कहीं तरकार की मंसा के अनरूप काम नहीं हो रहा है जी तो जब इसकी शिकायत दर्च कराई गई तो क्या अभी तब कोई एक्शन लिया गया है क्या कहना है पोस्ट आफिस करमचारियों का जी अभी इस बारे में कुछ कारवाई नहीं की गई है जबकि परदान डागघर सिधारत नगर तुबालक बर्मा का का काना है कि इसका पूरा मामला का जाच कराया जाएगा और जैसा भी होगा कारवाई की जाएगी जी बिलकुल बहुत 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 शुक्रिया माईसा जुड़ने के लिए और तमाम जैनकारी के लिए सिधारत गर से इस खबर पर मैसा समधातार अभी प्रकाश जुड़े थे फतेपुर खागा कोतवाली छेत्र में पुलिस को बड़ी सफलताहात लगी है जो हवान चोरी करने वाले अंतर जिनपदी ये गैंग का परदाफाश हुआ है पुलिस टीम द्वारा मुख्बिर की सूचना पर एक मोटर साइकल पर सवार दो वाहन चोरो को पकल लिया गया है वाहन चोरो के उपर करवाई की गई है और पूस्ताच पर मोटर साइकल के लावा पाच अन्य मोटर साइकल हाईवे के नारे बनी घनी जाडियों से बरामत क की गई हैं उतर प्रदेश की खबरों में फिल हाल इतना ही तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी